हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। और अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, बेसिक्स और साथ में टेक्निकल्स को लर्न करना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट मैं डेली एक से दो डेमो कॉल लाइव मार्केट के अंदर प्रोवाइड करता हूं, जिससे आपको टेक्निकल्स को भी समझने में काफ़ी आसानी हो जाती है और अपने डाउट्स भी आप मेरे से वहां पे पूछ सकते हैं। बात करेंगे एसजेवीएन लिमिटेड की, तो देखिए क्लोजिंग अगर आप देखेंगे तो 91.32 पे हुई है स्टॉक की क्लोजिंग और एस्टिमेटेड है कि क्वार्टर थ्री से पहले ये स्टॉक हमें हंड्रेड रुपीज़ तक के लेवल्स पर जाता हुआ नजर आ सकता है। अब इस कंपनी के रिगार्डिंग काफ़ी कुछ अपडेट्स निकल कर आए हैं। 1.72% की करेक्शन रही है। पाँच दिन का अगर चार्ट देखें तो साढ़े आठ परसेंट के आसपास का उछाल है एसजेवीएन के अंदर और एक महीने की अगर मैं बात करूं 8.25% की तेजी, छः महीने की बात करें तो 123% के रिटर्न्स और एक साल में 165% के हैं, जबकि मैक्सिमम रिटर्न्स अगर देखें एसजेवीएन के तो ऑलमोस्ट 271% के रिटर्न्स जो है एसजेवीएन अपने मैक्सिमम रिटर्न्स में बनाकर दे चुका है इन्वेस्टर्स को। पहले अपडेट की बात करें, SJVN shares jump after bagging 100 megawatt solar project. तो कंपनी को ऑलमोस्ट यहाँ पे साढ़े पाँच सौ करोड़ का बड़ा ऑर्डर मिलता नजर आ रहा है। सोलर प्रोजेक्ट है, 100 मेगावाट का यहाँ पे एनर्जी प्रोडक्शन रहेगा और the project will be developed by the company's wholly owned subsidiary SJVN Green Energy Limited at a tentative cost of rupees 550 crore. साढ़े पाँच सौ करोड़ का ये टोटल इन्वेस्टमेंट रहने वाला है। और shares of SJVN Limited jumped on Wednesday after the company secured a 100 megawatt solar power project through an e-reverse auction conducted by the Gujarat Urja Vikas Nigam Limited. तो साढ़े पाँच सौ करोड़ के आसपास का टोटल, टेंटेटिव कॉस्ट रहने वाला है और ऐसे में एसजेवीएन के अंदर हंड्रेड रुपीज तक के लेवल्स कोई बड़ी बात नहीं है, आने वाले समय में बनते हुए नजर आने वाले हैं। टेक्निकल चार्ट से अगर इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो क्लियरली आप देख सकते हैं कि मार्केट जो है ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रही है और इस टाइम अगर आप देखें तो ये एक मेन यहाँ पे सपोर्ट बनाया है मार्केट में इस लेवल पर अगर आप देखें दिस इज द ऑलमोस्ट 83, ठीक है। ये यहाँ पे पहले हाई लगाया था, उसी को एज इट इज यहाँ पे मार्केट ने जब इस लेवल को यहाँ पे इस लेवल पे ब्रेक किया तो जैसे ही ऊपर निकली ये एक सपोर्ट बन गया और मार्केट में इस लेवल पर जाकर मार्केट में दोबारा से रिटेस्ट करा और मार्केट में दोबारा से रिकवरी दिखाई है एसजेवीएन लिमिटेड ने अगर आप देखेंगे तो। तो ऐसे में एसजेवीएन लिमिटेड जो है लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी कमाल की कंपनी हो सकती है, क्योंकि जिस लेवल पे इस टाइम एसजेवीएन है वहां से करेक्शन खा के दोबारा से एक पॉजिटिव मोमेंटम जो स्टॉक में बना है वो स्टॉक को 100 प्लस लेकर जाएगा।
ऑलरेडी 100 का हाई लगा चुका है एस लिमिटेड और यहाँ से जो एक रिकवरी बनेगी वो फर्दर एस को बड़े लेवल्स पर लेकर जाएगी। हालाँकि टेक्निकल सपोर्ट में अगर आप देखें तो मेन सपोर्ट जो है वो 82 के अराउंड है। सेकंड सपोर्ट अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट सेकंड सपोर्ट बनेगा हमारा 65 के अराउंड, यानी कि पहला जो सपोर्ट है वो है 82 एंड द सपोर्ट ऑलमोस्ट यहाँ पे भी एक सपोर्ट बनता नजर आ रहा है। हालाँकि ये जो रेंज है ये कंसोलिडेशन की रेंज रही थी, यहाँ पे इसको ब्रेकआउट देके स्टॉक हंड्रेड रुपीज तक के लेवल पे गया, रिटेस्ट करने आया वापसी इसी लेवल को, और इसी लेवल को रिटेस्ट करके वापसी जो तेजी बनी है ये स्टॉक को हंड्रेड प्लस तक सस्टेन कराती नजर आ सकती है। मार्केट कैप की बात करें, पैंतीस हजार आठ सौ इकहत्तर करोड़ का market cap, return capital 9.27%, return equity 10.3% है। फेस वैल्यू स्टॉक की दस रुपए की, यानी कि इन फ्यूचर कंपनी स्प्लिट दे सकती है वन इज टू टेन के रेशियो में। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से S J is a good option. और क्वार्टरली नंबर्स अगर हम इस कंपनी के देखें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा है 706 करोड़ का क्वार्टर टू की अगर मैं बात करूं तो, जो कि quarter one, sorry quarter two last year 2022 के अंदर 713 करोड़ था, तो वहां से थोड़ा सा डिक्लाइन जरूर हुआ है, लेकिन क्वार्टर वन के मुकाबले क्वार्टर टू के अंदर परफॉर्मेंस काफी अच्छी रही है एस जे वी एन लिमिटेड की। और अगर आप यहाँ पे रिजर्व देखें कंपनी के तो दस हजार तीन सौ छियानवे करोड़ के रिजर्व है, कर्जा सत्रह हजार अट्ठावन करोड़ का, टोटल एसेट्स छत्तीस हजार करोड़ के हैं और नेट कैश फ्लो देखें तो 314 करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है net cash flow. Share holding pattern की बात करें तो प्रमोटर्स के पास ऑलमोस्ट 81.85% स्टेक है, एफ आईज का स्टेक कम हुआ 0.91 और डी आईज जो हैं वो यहाँ पे बुलिश रहे हैं क्वार्टर टू के अंदर, और पब्लिक का भी स्टेक इंक्रीज हुआ है साढ़े ग्यारह परसेंट। तो S J is a good option for the long term. और देखिए मार्केट में अगर पैसा बनाना है तो लॉन्ग टर्म जाना ही पड़ेगा, बिना लॉन्ग टर्म के स्टॉक मार्केट से पैसा नहीं बनेगा। अच्छे शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करिए और किसी का कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हैं।